नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Namrata और आप सभी लोगों का beauty tips Namrata चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने हाथ पैरों के कालेपन से? अगर आप अपने हाथ पैरों का कालापन ख़त्म करना चाहते हैं और धूल मिट्टी को, मैल गंदगी को ख़त्म करना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं, अपने हाथ पैरों को गोरा खूबसूरत बनाना चाहते हैं, चमकदार बनाना चाहते हैं, सॉफ्ट बनाना चाहते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो को देखना पूरा। तो इसके लिए हमें करना क्या है दोस्तों, हाथ पैरों को गोरा बनाने के लिए हमें लेना है कोलगेट। तो यहाँ पे मैंने कोलगेट ले लिया है, कोलगेट पेस्ट, ये मैंने व्हाइट वाला कोलगेट लिया है, आप भी व्हाइट वाला कोलगेट ही लेना, कोई जेल वगैरह ना लें। तो चलिए अब इस ये जो कोलगेट होता है इसमें होता है ब्लीचिंग प्रॉपर्टी, जो कि आपके हाथ पैरों की धूल मिट्टी गंदगी को ख़त्म करेगा और आपके रोम छिद्रों को डीपली जाकर के साफ करेगा। तो आपके हाथ पैरों की गंदगी को हटाने के लिए इसमें हम और चीज़ें ऐड करेंगे। तो दूसरी सामग्री ये है, ये है दोस्तों लेमन यानी कि नींबू का जूस। नींबू में दोस्तों क्या होता है, साइट्रिक एसिड। ये नींबू हमारे रोम छिद्रों को डीपली जाकर के साफ करता है, क्लीन करता है, जिससे कि हमारी त्वचा खिल उठती है। क्यों खिल उठती है? क्योंकि दोस्तों हमारे जो रोम छिद्र हैं उनका ब्लॉकेज खत्म हो जाता है। जब आप इसको यूज करेंगे नींबू को तो ब्लॉकेज खत्म होगा, जब आपके क्लीन हो जाएंगे रोम छिद्र, जिससे कि हमारी जो त्वचा है वो शुद्ध ताज़ी हवा ले सकेगी, जिससे कि हमारी त्वचा खिल उठेगी। और साथ ही साथ ये धूल मिट्टी गंदगी को भी खत्म करने में बहुत तेज़ी से मदद करती है ये नींबू। अगर आपको लेमन सूट नहीं करता है तो इसकी जगह पर आप क्या करें, टमाटर का जूस भी ले सकते हैं। तो चलिए अब इसके बाद में हम इसमें सामग्री डालेंगे, वो है दोस्तों नमक। नमक हमें कौन सा लेना है, हमें नमक लेना है जो हम सब्जी में यूज करते हैं। तो आप क्या करेंगे, दो से तीन चुटकी आप इसमें नमक डालिएगा। तो दोस्तों नमक क्यों डाला है, नमक मैंने इसलिए डाला है कि अगर आपके हाथ पैरों में अनचाहे बाल हैं तो वो भी निकल जाएंगे। साथ ही साथ अगर नहीं भी हैं अनचाहे बाल तो आपके नए बालों की ग्रोथ नहीं होगी, यानी कि अनचाहे बालों की ग्रोथ नहीं होगी। साथ ही साथ आपकी त्वचा की गंदगी को भी खत्म करेगा। अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे दोस्तों बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर जो हम भटूरे बनाने में यूज करते हैं और आप क्या कहते हैं कि बिस्किट बनाने में यूज करते हैं बेकिंग पाउडर, तो वो वाला आपको लेना है बेकिंग पाउडर जिसे हम खाने में यूज करते हैं। खाने वाला आपको बेकिंग पाउडर लेना है। तो बेकिंग पाउडर आपको कितना डालना है, बिल्कुल आधा टी स्पून, आधा टी स्पून आपको बेकिंग पाउडर डालना है। बेकिंग पाउडर दोस्तों एक बार इस नुस्खे को यूज करेंगे आप खुद ही देखना आपकी जो हाथ पैर की गंदगी है या फिर अंडर आर्म्स की गंदगी है बिल्कुल एक बार में ही क्लीन हो जाएगा। एक बार जरूर इस नुस्खे को ट्राई करिए और इसमें कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कि आपको नुकसान करे। बेकिंग पाउडर मैंने जो आपको बताया है ये बेकिंग पाउडर हम खाने में यूज करते हैं। तो दोस्तों जब अंदर जाकर के नुकसान नहीं करता है तो बाहर भी नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि ये खाने वाली चीज़ है बेकिंग पाउडर। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा शैम्पू। तो यहाँ पे मैंने क्लिनिक प्लस शैम्पू लिया है, आप चाहें तो आप जो यूज करते हैं घर में शैम्पू अपने बालों के लिए, वो वाला शैम्पू आप ले सकते हैं, या फिर आपके पास में कोई हर्बल शैम्पू है तो वो भी आप इसमें एक चम्मच ऐड कर सकते हैं। तो मैंने करीबन एक चम्मच शैम्पू इसमें ऐड कर दिया है और अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। दोस्तों एक बार इस नुस्खे को आप ज़रूर ट्राई करना और आप खुद ही देखेंगे आपके हाथ पैरों का कालापन, दाग धब्बे सब खत्म हो जाएंगे, धूल मिट्टी सब खत्म हो जाएंगे। अगर आपके हाथ पैरों में अनचाहे बाल भी है ना तो वो भी रिमूव हो जाएंगे, यानी कि खत्म हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे आपको लगाना कैसे है वो भी मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने हाथ पैरों जहाँ कहीं भी आप अपने, बस इस नुस्खे को आप अपने चेहरे पर अप्लाई ना करें, चेहरे पर ना लगाएं। आप हाथ पैरों पर इस तरीके से इस पेस्ट को लगा लीजिए। हाथ पैर, गर्दन, अंडर आर्म्स, कहीं के भी आप जहाँ कहीं का भी कालापन हटाना चाहते हैं उस जगह पर इसको आप लगा सकते हैं। जैसे कि कोहनी, घुटना, घुटने में भी किसी किसी के कालापन हो जाता है तो आप उस जगह पर इसको लगा सकते हैं। आप देखना एक बार में ही आपका जो कालापन है वो खत्म होगा। इसे आप जरूर ट्राई करना, अंतर आप खुद देखिएगा। वीडियो में बने रहिए, मैं आपको बताऊंगी। दोस्तों आपको क्या करना है, इस पेस्ट को लगा लेना है अच्छे से अपने हाथ पैरों में या फिर अंडर आर्म्स में, कहीं का भी कालापन हटाना चाहते हैं। और अब इसको छोड़ दीजिए आप 10 मिनट के लिए। 10 मिनट इसको ऐसे ही लगा रहने दीजिए। चलिए मैं 10 मिनट होने देती हूँ, उसके बाद में मैं आपको बताती हूँ। दोस्तों मेरे कहने पर इस नुस्खे को जरूर ट्राई करना और इस नुस्खे को आपको कितने दिन में ट्राई करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। आपके जो हाथ पैरों की गंदगी है, जो कालापन है, उसको तो ये एक बार में रिमूव कर देगा। आप इसे जरूर ट्राई करना। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे 10 मिनट हो चुके हैं। अब आपको क्या करना है, सर्कुलर मोशन में आपको मसाज करनी है। मसाज आपको लगभग 5 मिनट तक करना है। अगर ये पैक सूख जाए तो आप हाथ में थोड़ा सा पानी लगाइए और मसाज करिए। मसाज आपको लगातार 5 मिनट तक करना है सर्कुलर मोशन में। और मसाज करने के बाद में आपको क्या मिलेगा इससे दोस्तों, एक तो इससे आपकी जो हाथ पैरों की स्किन है वो टाइट होगी, ब्राइट होगी और साथ ही साथ आप देखना इंस्टेंट आपको ग्लो मिलेगा इस नुस्खे से। आप खुद ही कमाल का असर देखेंगे इस नुस्खे से। एक बार के प्रयोग से आपके हाथ पैरों का कालापन गायब होगा, दाग धब्बे गायब होंगे। चलिए मैं इसको मैं धो करके दिखाती हूँ। मैंने 5 मिनट इसका मसाज कर लिया है और अब आप मेरा हाथ खुद देख सकते हैं। अगर आप वीडियो के वापस में जाएंगे तो जब मैंने इस पेस्ट को लगाया था तब आप मेरा हाथ देखिएगा और लगाने के बाद मैं आपको हाथ दिखा रही हूँ। जिसमें मैंने इस नुस्खे को अप्लाई किया था वो हाथ देखिए और मेरा दूसरा वाला हाथ देखिए। आप खुद देख सकते हैं किस तरीके से मेरा हाथ बिल्कुल सॉफ्ट, साफ, सुंदर, चमकदार हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इसको करना है मॉइस्चराइजिंग। तो आप एलोवेरा ले लीजिए, या फिर अगर आपके पास नहीं है तो कोई भी मॉइस्चराइजिंग क्रीम लीजिए और मसाज कर दीजिए पाँच मिनट के लिए। बस इतना आपको करना है। और मैं आपसे बोल रही थी कि आपके जो हाथ पैरों की गंदगी है, जो कालापन है, वो तो आपका एक बार में ही चला जाएगा। जिनका बहुत ज़्यादा काला है हाथ पैर, कोहनी या गर्दन या अंडर आर्म्स, तो वो क्या करें, एक बार और यूज कर लें। आप देखना ये कमाल का असरदार नुस्खा है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। मुझ पर ट्रस्ट करिए और इसे यूज करिए, बस आप इसको अपने चेहरे पर बिल्कुल ना लगाएं। अब मैं आपको बता दूं, अगर आपके पैरों में या हाथों में अनचाहे बाल हैं या फिर दोस्तों अंडर आर्म्स में भी अनचाहे बाल हैं, तो आप उनको कैसे रिमूव करेंगे? इसी नुस्खे से। बस आपको करना क्या है, इस नुस्खे को हफ्ते में दो बार यूज करिए। इससे आप देखना आपके जो अनवांटेड हेयर है वो अनवांटेड हेयर आपके रिमूव हो जाएंगे और फिर धीरे धीरे आपके जो अनवांटेड हेयर की ग्रोथ है वो भी खत्म हो जाएगी। तो आपकी ये चिकननेस ही खत्म हो जाएगी अनवांटेड हेयर का, यानी कि अनचाहे बालों का। तो इसको आप आराम से अंडर आर्म्स या फिर गले में कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। और अगर आपको खाली कालापन हटाना है तो इसे मात्र दो से तीन बार यूज करिए, आपका जो कालापन है हाथ पैरों का वो खत्म हो जाएगा। दोस्तों आप खुद ही देखना इसका रिजल्ट एक बार के प्रयोग से मैंने अपने हाथों को दिखा दिया है, मेरे हाथ कितने सॉफ्ट हो चुके हैं और कितने साफ हो चुके हैं, कितने हाथ मेरे चमकने लगे हैं। तो इस नुस्खे को आप जरूर ट्राई करना और देखना इसका कमाल। और मैं आपको बता दूं, आपके हाथ पैर बिल्कुल बच्चों जैसे सॉफ्ट हो जाएंगे, स्किन टाइट हो जाएगी और आपके हाथ पैर गोरे सुंदर चमकदार हो जाएंगे। हाथ पैरों का कालापन खत्म हो जाएगा, अंडर आर्म्स की बदबू खत्म हो जाएगी। आप देखना आपकी जो स्किन है बहुत ही ज़्यादा अच्छी सॉफ्ट हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब।